एक और नई वीडियो में हम बात करने वाले कि आपको अपनी टियागो में कौन से सीट कवर लगाने चाहिए कौन से आपके लिए परफेक्ट रहेंगे और अगर आप एक बार सीट कवर लगाने का सोच रहे ना तो इस वाली वीडियो को पूरा जरूर देखेगा आपके में और गाड़ी खड़ी है हमारी नीचे की तरफ सो फटा फट से पहले चलते हैं नीचे और फिर आपको बताते हैं वहापर यह खड़ी हमारी बाइक और यह खड़ी हमारी कार इसे करते हैं अनलोक भाई गाड़ी हो रही है कसूत्ती गरम थोड़ा इसे चालू कर लेते हैं इसका कूल्ड स्टार्ट का कोटा भी पूरा हो जाएगा और एसी चालू हो जाएगी थोड़ा सा ठंडा भी हो जाएगा सो दोस्तों बात है कुछ ऐसी कि मार्केट में आपको दो तरह के सीट कवर्स देखने को मिल जाएंगे एक तो वैसे जो मतलब सिंपल उपर आप तकी कवर्स जैसे चड़ाते होंगे ना वैसे आपको सीट के उपर चड़ाने को मिल जाएगा और दूसरा है बकेट जो कि सीट से कार में वह भी आज कल दो टाइर की एक तो सिंपल आपनी वैसी वाली सीट जो अभी ती तरफ देख रहे और दूसरी चार में वैं टी लेटेट सीट है तो गल्ति सेभी सीट कवर मच चड़वा लेना वहाई तो इतने पैसे खर्च करने का मतलब क्या रहेगा मतलब नहीं हो पाईगी और ऐसी वाली सीट है तो आपको क्या iskt become भी करते हैं लोगता यह हे कि इस वाली ऐसीट के नीचे जो आप भी पीछे की तरफ देख रहा है इसके नीचे होता क्या है कि यह कपड़ा है यह कपड़ा है नॉर्मल और इसके नीचे डायरेक्ट आपको जो फोम है वो भरा हुआ दिख जाएगा और नॉर्मल वाले सीट कवर और बकेट फिटिंग वाले सीट कवर के अपने-अपने फायदे और अपने-अपने नुकसाने तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि क्या है कि फिटिंग अच्छे से नहीं आती आप जैसे ही मतलब उसे लगवा लेंगे और एक हफ्ते-दो हफ्ते बाद जब यूज करेंगे तो वह ऐसा हो जाता है मतलब सल से पढ़ जाते हैं जो फिटिंग है वह अच्छी नहीं आती मतलब आपको इंटीरियर थोड़ा सा भद्दा सा दिखने लगेगा उन वाले सीट कवर के साथ और जो दूसरे सीट कवर आते हैं बकेट फिटिंग वाले उनका दिक्कत यह है कि बाई नई नई गाड़ी है एकदम शोरूम से निकलते ही लेके जाओ और सीट कवर वाले के पास लेके जाओ वो सीट खोल देगा कूरी एकदम कटाइब कर देने कि मैंने कोशिश नहीं कि मैं भी गया था लेकिन नहीं कि काटप कुटके धागा लगाते हैं तो मुझसे देखा गया नहीं तो मैंने वो लगवाए नहीं अब फोम् की क्वालिटी क्या होती है कि थोड़े समय बाद जब-जब जैसे जैसे रिसर्च वगेरा करके बनाती काफी जादा कमफर्टेबल रहती अपने आप में और यह जो कपड़े वाली सीट्स आती है ना एक चीज मैंने पर्सनेली इसका बेनीफिट नोटीस किया है कि जब आप लोंग ड्रैश पे जाते ना तो आपकी पीठ वगेरा से जो पसीना वग आता है तो अभी आप देख सकते हैं मैंने अपनी टियागों में जो कंपनी से जो सीट्स आई थी वैसी ही रखी हुई है और यह मतलब ज्यादा गंदी ही नहीं है मेरी गाड़ी मतलब एक साल पुरानी एक से डेड़ साल होने वाला इसे और अभी तक जो ओडोमीटर की री है यह मैं आपको बता दूँ कि जब आप गाड़ी नहीं नहीं लेने जाएं तो अगर आपको डर यह है सबसे पहले कि आपका जो यह सीट्स है यह गंदी हो जाएंगी तो इस डर को मन से निकाल दें क्योंकि भाई जो आप सीट कवर लगवाएंगे वह भी तो गंदा हो ग जाती उसका जो फोम है वह दब जाता है तब आप इसमें बकेट फिटिंग वाली जो सीट्स कवर आते हैं वह चड़वाले और उनका क्या है थोड़ा सा फोम वगएरा उनके अंदर अच्छा मोटा रहता है उनकी जो फिटिंग है वह काफी अच्छी तो आपकी जो सीट्स है वह वापिस से रिटेन हो जाएगी वैसी कि वैसी हो जाएगी जैसी नहीं थी उनकी जो मोटाइव अगरा कम हुई थी वह एजटी पहले जैसी हो जाएगी और उस समय वह आपको बेनिफिशल रहेंगे सो इनिशली आपको गाड़ी शोरूम से निकलता है कोई सीट कवर डलवाने की जरुवत नहीं है मैंने भी नहीं डलवाए हैं बाकी आपकी मर्जी है सो भाई यह था ओवर ओपिनियन सीट कवर के बारे में मेरा कमेंट में आप बताइएगा आपका क्या विचार है इस बारे में बाकी लाइक करिएगा अगर वीडियो यूसफुल आपको ल हुआ है